स्टोन्स का क्या आर्थ होता है यह आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं स्टोन्स का दो तरीके से इस्तिमाल किया जा सकता है एक तो स्टोन का प्लूरल यानि कि भवचन होता है स्टोन्स यानि कि एक से ज्यादा स्टोन को हम स्टोन्स कहते हैं Stone का आर्थ होता है पत्थर, नगीना, कंकड, रोडा, गुठली, फलों की गुठली या पत्थरी तो एक से ज़्यादा पत्थरों, नगीनों, कंकडों, रोडों, गुठलियों, फलों की गुठलियों या पत्थरियों को हम Stones कह सकते हैं इसके इलावा इसका verb की रूप में भी इस्तिमाल किया जाता है तो verb की रूप में stone का इस्तिमाल जब हम present in definite tense में he, she, eat ये singular third person के साथ करते हैं तो rule के coding इसके साथ ऐस लगाते हैं जिससे stones बनता है और stones का आर्थ होता है कि stone करता है ये करती है और stone करने का आर्थ होता है पत्थरों से मारना, पत्थर फैंकना, पत्राव करना ये गुठली निकालना तो stones का मतलब हुआ कि पत्थरों से मारता है ये मारती है पत्थर फैंकता है ये फैंकती है, पत्थराव करता है ये करती है या गुठली निकालता है या निकालती है या निकाल देता है या निकाल देती है जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वह बड़े बड़े पत्थरों को विष्मे से देखती रही तो आप कहेंगे she gazed in awe at the great stones या अगर आप ये कहना चाहें कि रास्ते में पत्थरों का बड़ा धेर लगा हुआ था तो आप कहेंगे There was a big heap of stones in the road There was a big heap of stones in the road अब आप ऐसी ही किसी भी word का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतो बकवास के सीधा उस word का मतलब समझ पाएंगे तो ऐसी ही वीडियो को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करें